Hey guys, welcome back to my YouTube channel. I am Deepika and today I am going to do some NEET important previous year question of chapter Body Fluids and Circulation of class 11th. आज हम इसके पार्ट टू के अंदर टॉपिक अपना लिम्फ वाला कंप्लीट करेंगे और सर्कुलेटरी पाथवे से रिलेटेड जो भी प्रीवियस ईयर में लास्ट टेन ईयर के अंदर जो भी क्वेश्चन आ रखे हैं ना NEET में, तो वो हम कर कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। So let's begin and here is the first question that is, ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि which one of the following is correct, इनमें से कौन सी चीज़ करेक्ट है अपनी, देखते हैं। Lymph is equal to plasma plus RBC plus WBC, तो क्या ऐसा होता है? मीन्स लिम्फ का मीनिंग ठीक है, प्लाज्मा होता है उसके अंदर, आरबीसी किसने कहा लिम्फ के अंदर आरबीसी होता है? नहीं होता है। डब्ल्यूबीसी बिल्कुल ठीक बात है, डब्ल्यूबीसी भी होता है, ठीक है। तो लिम्फ के अंदर अपना आरबीसी नहीं होगा, ये अपने दिमाग में छाप लेना। फिर कह रहा है कि ब्लड, तो ब्लड में plasma plus RBC plus WBC plus platelets, बिल्कुल सही बात है, ब्लड में तो सारे कंपोनेंट होते हैं सेल के, है ना, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटिलेट्स और प्लाज्मा भी होता है, ठीक है। सो अपना राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी, क्योंकि ये पूरा जो कंपोनेंट सारी चीज़ें मिलके वो क्या बनाती है, वही तो ब्लड बनाती है ना अपना। फिर कह रहा है कि प्लाज्मा में से, plasma is equal to blood में से माइनस कर दो लिम्फोसाइट, ऐसा कुछ नहीं होता है। सीरम क्या होता है? ब्लड प्लस फिब्रिनोजन। भाई सीरम क्या होता है? अगर हमने इस प्लाज्मा में से क्लोटिंग फैक्टर को रिमूव कर दिया, सो that जो कंपोनेंट या वो जो लिक्विड बचता है उसको बोलते हैं सीरम, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं होता है। सो अपना राइट ऑप्शन अपना बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि compared to blood our lymph has, तो भाई जब ब्लड से कंपेयर करते हैं तो लिम्फ के पास क्या चीज़ें होती हैं? प्लाज्मा विदाउट प्रोटीन्स, नहीं ऐसा कुछ नहीं होता भाई, प्रोटीन्स होते हैं इसके अंदर, ठीक है। मीन्स प्लाज्मा होगा बट विदाउट प्रोटीन नहीं, नहीं प्रोटीन होंगे, ठीक है। फिर कह रहा है कि more W B C and no R B C, बिल्कुल सही बात है। लिम्फ में अगर कंपेयर करते हैं ना ब्लड से, तो लिम्फ, लिम्फ में क्या होता है, ज़्यादा डब्ल्यू बी सी होती है, ठीक है, एज़ कंपेयर टू ब्लड, और आर बी सी बिल्कुल नहीं होती। सो राइट ऑप्शन अपना बी हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए भी, ठीक है। Guys अभी हम सर्कुलेटरी पाथवे से क्वेश्चन करेंगे, उससे तो बस एक दो क्वेश्चन आ रखे थे उस टॉपिक से, लिम्फ वाले से, और यही पूछ रखा था कि लिम्फ जो है वो क्या होता है, सीरम क्या होता है, ठीक है। तो ये दो तीन चीज़ें आपको उसमें से अच्छी तरह से करनी है, बाकी और क्वेश्चन तो अपने टेन ईयर के अंदर आ नहीं रखे थे। सो अभी हम सर्कुलेटरी पाथवे से करते हैं, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि the Q R S complex in a standard E C G represent. तो देखो जो अपना ई सी जी है ना, उसके अंदर अपने को कुछ वेव दिखाई देती है ना, एक अपने पी वेव दिखाई देती है, फिर अपना एक क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स दिखाई देता है और टी वेव दिखाई देती है, ठीक है। एक बार भाग के जल्दी से एन सी आर टी खोलो और उसमें वो डायग्राम है उसको देखो, उसमें हमें पी वेव दिखाई देगी, क्यू आर एस दिखाई देगी और टी वेव दिखाई देगी। तो ये पी वेव जो दिखाई दे रही है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है? तो ये हमारा डीपोलराइजेशन रिप्रेजेंट कर रही है। किसका डीपोलराइजेशन? एट्रिया का, ठीक है, बिल्कुल दिमाग में फिट कर लेना। पी वेव जो है वो डीपोलराइजेशन एट्रिया का दिखा रही है।
क्यू आर एस क्या दिखाएगी? तो ये दिखाएगी डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स, ठीक है। और टी वेव क्या दिखाएगी? डी पोल, सॉरी, ये दिखाएगी डीपोलराइजेशन क्यू आर एस वाला, और ये दिखाएगा रीपोलराइजेशन। किसका रीपोलराइजेशन? वेंट्रिकल्स का, ठीक है। तो फर्स्ट वाली एट्रिया से रिलेटेड है, बाकी जो दोनों वेव हैं ये अपनी वेंट्रिकल से रिलेटेड हैं, और फर्स्ट जो है वो डीपोलराइजेशन फिर रिपोलराइजेशन। सो इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा C, depolarization of ventricles. Next question है अपना, match the column one with column two. Okay, matching करनी है, चलो देखते हैं क्या कौन सा क्वेश्चन है। कॉलम वन में अपने वही चीज़ें दे रखी है, पी वेव अभी अभी मैंने बताया, ठीक है, और जो बाकी के हैं वो उनको दे रखा है कि इसमें क्या होता है। सो देखो अपना पी वेव के अंदर क्या होता है, मैंने अभी बताया कि डीपोलराइजेशन होगा एट्रिया का, तो कहाँ है ये? तो ये है अपना फोर्थ ऑप्शन में, ठीक है। और थोड़ा इसको करते हैं, तो ये अपना फोर्थ ऑप्शन में है। फिर कह रहा है क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स, तो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स जो है वो किस में है भाई? इसमें क्या होता है, मैंने बताया कि डीपोलराइजेशन होता है वेंट्रिकल्स का, वो है अपना फर्स्ट में। तो ए का जो है वो फोर्थ है, बी का जो है वो फर्स्ट है, ये हमें ऑप्शन टू में दिखाई दे रहा है बिल्कुल, ए का फोर्थ बी का फर्स्ट, ठीक है, ऑप्शन टू में। फिर कह रहे हैं टी वेव, तो उसमें क्या दिखाई देगा? उसमें दिखाई देगा रीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स, बिल्कुल सही बात है। तो रीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स जो है वो टी वेव में हमें दिखाई देता है, ठीक है। फिर दे रखिए reduction in the size of T wave, जो अपना टी वेव है उसका साइज में अगर कम हो, मीन्स पहले जो दिख रही थी उसमें अपना ये हो रहा था, लेकिन अगर उसमें साइज कम हो तब क्या डिजीज़ होती है, that is called the coronary ischaemia, ठीक है। ये बिल्कुल याद रखना है, इस्केमिया हो जाती है रिडक्शन अगर इसमें क्या हो टी वेव के साइज़ में, तो ये इसके लिए अपना ये डिजीज़ याद रखना, ठीक है। सो ए का जो है वो अपना फोर्थ, बी का फर्स्ट, सी का सेकंड और डी का थर्ड। राइट ऑप्शन इसका बी हो जाएगा, ठीक है, राइट ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। ये क्वेश्चन NEET 2019 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कह रहा है कि what would be the heart rate of a person if the cardiac output is five litre. भाई कार्डियक आउटपुट की वैल्यू दे दी हमें, ठीक है, कितना, five litre. Blood volume in the ventricles at the end of diastole is 100 milliliter and at the end of ventricular systole is 50 milliliter. तो यहाँ पे हमें क्या पूछ लिया, हार्ट रेट पूछ ली कि हार्ट रेट जो है वो आ, किसी भी पर्सन की कितनी होएँगी, कार्डियक आउटपुट दे दिया और उसका डायस्टोल सिस्टोल दे दिया। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को?
सो, यहाँ हमें कार्डिक आउटपुट का फॉर्मूला रखना है। कार्डिक आउटपुट क्या होता है, देखो कार्डिक आउटपुट निकालने का तरीका है हार्ट रेट, जो हार्ट रेट है इनटू में क्या होता है स्ट्रोक वॉल्यूम, ठीक है। मैंने सबकी शॉर्ट फॉर्म लिखी है ऐसे ही, तो इसको थोड़ा लॉन्ग में लिख लेना कि भाई ये कार्डिक आउटपुट है, ये अपना हार्ट रेट है और ये अपना स्ट्रोक वॉल्यूम है। तो हमें निकालना है हार्ट रेट, तो चलो हार्ट रेट इधर लिख लेते हैं, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा, मीन्स इसको यहीं पे छोड़ो और ये कार्डिक आउटपुट अपॉन में स्ट्रोक वॉल्यूम चला जाएगा। कार्डिक आउटपुट तो हमें पता है कितना है, फाइव लीटर, तो उसको हम लिख सकते हैं फाइव हंड्रेड मिलीलीटर, ठीक है। अब कह रहा है कि स्ट्रोक वॉल्यूम कितना है, तो स्ट्रोक वॉल्यूम हम निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, डायस्टोल दे रखा है, सिस्टोल दे रखा है, और स्ट्रोक वॉल्यूम में क्या होता है, एंड ऑफ डायस्टोल माइनस में एंड ऑफ सिस्टोल, ठीक है। हंड्रेड में से माइनस करेंगे फिफ्टी, कितना बचेगा, फिफ्टी, फिफ्टी कट करेंगे तो क्या आएगा, हंड्रेड। तो बिल्कुल सही बात है, हंड्रेड बीट्स आएंगी पर मिनट। सो ऑप्शन किस में है, डी में है ये अपना, ठीक है। तो ये तो डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, इसका ऑप्शन अपना डी हो जाएगा, ठीक है। फिर कह रहा है कि match the items given in column one with those in column two और करेक्ट ऑप्शन में बताना है। चलो देख लेते हैं। ट्राइकस्पिड वॉल दे रखी है, बाइकस्पिड दे रखी है, सेमिलुनार वॉल दे रखी है, किसके अंदर होती है किसके अंदर नहीं होती वो सारा हमें यहाँ पे देखना है, ठीक है। सो देखते हैं, चलो जो अपनी ट्राइकस्पिड वॉल होती है वो कहाँ पे प्रेजेंट होती है, ट्राइकस्पिड वॉल तो वो अपनी हमें पता है कहाँ होती है, राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में होती है, ठीक है। राइट तो राइट में ट्राइकस्पिड होती है। लेफ्ट की बात करें तो लेफ्ट में अपना बाइकस्पिड देखने को मिलेगा, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल्स में। एनसीईआरटी में बिल्कुल मेंशन है ये लाइन, ठीक है। बात करते हैं सेमिलुनार वॉल की, तो कौन सा बचा हमारा, राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में जो अपना वॉल प्रेजेंट होती है वो सेमिलुनार वॉल प्रेजेंट होती है। यहाँ ये इसमें बहुत कंफ्यूजन होती है, बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड, तो इसकी कोई पर्टिकुलर ट्रिक याद रखो या फिर जो है हम इसको याद रख सकते हैं। बाइकस्पिड मीन्स राइट, राइट में जो भी होगा ना एट्रियम और वेंट्रिकल्स के बीच में बाइकस्पिड, और लेफ्ट वाले में होगा तो उसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड, ठीक है। सो ए का जो है अपना थर्ड है, बी का फर्स्ट है और सी का सेकंड है। राइट ऑप्शन जो है अपना ए हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा है अपना कि the diagram given here is a standard ECG of the normal person. तो ये डायग्राम अपने को दे रखा है, ठीक है। वही चीज़ है, पी वेव क्या रिप्रेजेंट कर रही है, देखो ये पी वेव दिख रही है, हम कितनी बार पढ़ चुके हैं कि पी वेव जो है उससे क्या होता है, डीपोलराइजेशन होता है, किसका, एट्रिया का, ठीक है। डीपोलराइजेशन को और क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रेक्शन हो रहा है। क्यू आर एस क्या रिप्रेजेंट कर रही है कि डीपोलराइजेशन हो रहा है, किसका, वेंट्रिकल्स का। और टी वेव से क्या यहाँ पे जो है मतलब नॉर्मली जो है टी वेव क्या बताएगी कि भाई वहाँ पे अपना रीपोलराइजेशन हो रहा है, किसका, वेंट्रिकल्स का, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें अपने को दिमाग में फिट करनी है। यहाँ पे देखते हैं राइट ऑप्शन क्या होएगा। पी के बारे में पूछ रखा है तो पी अपना बिगिनिंग ऑफ the systole ठीक है, सिस्टोल हो रहा है बट किसका हो रहा है वो नहीं दे रखा ना, तो एंड ऑफ सिस्टोल नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है। कॉन्ट्रैक्शन ऑफ बोथ एट्रिया, बिल्कुल सही बात है, कॉन्ट्रैक्शन मीन्स यही चीज़, सिस्टोल हो रहा है या फिर डीपोलराइजेशन हो रहा है, ठीक है, जो ये तीन वर्ड्स हैं वो एक दूसरे के बिल्कुल एक जैसे ही हैं। सो अपना राइट ऑप्शन हो जाएगा इसके लिए सी। कह रहा है कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन का इनिशिएशन हो रहा है, नहीं वो तो क्यू आर एस में देखने को मिलेगा ना हमें, ठीक है। यहाँ पे एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, डीपोलराइजेशन हो रहा है, ठीक है। फिर कह रहा है कि bundle of His is a part of which one of the following organs in humans. भाई बंडल ऑफ हिज किसका पार्ट होता है, ब्रेन का, हार्ट का या किडनी या पेनक्रियास। तो कितना आसान क्वेश्चन था, हार्ट का पार्ट होता है ये तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, given below is the ECG of a normal human, which one of its component is correctly interpreted below. बिल्कुल देख लेते हैं क्या दिखा रहा है यहाँ पे, ये अपना क्यू आर एस पी और टी ये सारी चीज़ें फिर से दिखा रखी हैं। तो यहाँ इन्होंने फर्स्ट ऑप्शन में पूछ लिया कि कम, कॉम्प्लेक्स जो क्यू आर एस है ये वाला अपना पोर्शन ये कंप्लीट पल्स को दिखाता है, तो बिल्कुल दिखाता है, ठीक है, ये बिल्कुल सही बात है। इससे ही तो हम पता चलते हैं कि उसकी कितनी हार्ट बीट है, कितना चला है, कितनी पल्स है उसकी। तो ये कंप्लीट पल्स को कौन दिखाएगा, क्यू आर एस दिखाएगा, बिल्कुल सही बात है। सो राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका ए। बात करते हैं पीक टी, जो टी की बात करें, कह रहे हैं initiation of total cardiac contraction, तो ऐसा थोड़ी ना, ये तो रिपोलराइजेशन, रिपोलराइजेशन दिखा रहा है ना वेंट्रिकल्स का। फिर कह रहा है both P and peak P and P R together systolic and diastolic blood pressure, क्या ऐसा होता है कुछ? नो। पीक पी जो है उसका मतलब ये है कि initiation of left atrial contraction only, only की बात आ गई, ओनली का मतलब क्या है, ये ओनली जो है ना वो दिखा रहे हैं, तो ओनली का मतलब क्या है, इसका मतलब ये होता है कि वही यहाँ पे सिर्फ लेफ्ट का ही कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, तो ऐसा थोड़ी ना होता है, दोनों का होता है, है ना। सो अपना राइट ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कह रहा है कि अगर किसी if due to some injury means अगर कोई इंजरी हो जाती है, ट्राइकस्पिड वॉल का जो कॉर्डिया टेंडेना है उसमें ह्यूमन में, ह्यूमन के हार्ट में जो अपना ट्राइकस्पिड वॉल होती है ना, कहाँ होती है ट्राइकस्पिड वॉल, पहले तो ये बताओ, ठीक है। राइट एरिया और राइट वेंट्रिकल के बीच में होती है, अभी पढ़ के आए हैं। अगर वो किसी भी वजह से पार्शली नॉन फंक्शनल हो जाती है, उसका इमीडिएट इफेक्ट कहाँ पड़ेगा, तो उसका इमीडिएट इफेक्ट पड़ेगा कहाँ पे, the flow of blood into the aorta will be slow down, no. The pacemaker will stop working, no. The blood will tend to flow back into the left atrium, तो देखो लेफ्ट एट्रियम में थोड़ा ना होता है, ये राइट में प्रेजेंट होती है, तो ये तो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो कोई काम की ही नहीं थी क्वेश्चन, ये जो ऑप्शन थे वो बिल्कुल काम के नहीं थे। कह रहे हैं the flow of blood into the pulmonary artery will be reduced, बिल्कुल सही बात है। जो पल्मोनरी आर्टरी में जाना है ब्लड वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा अगर ये पार्शली नॉन फंक्शनल होगी तो, ठीक है, बिल्कुल याद रख लेना। क्यों? क्योंकि ये बैक फ्लो को मीन्स जो राइट एट्रियम है और जो राइट वेंट्रिकल है अपना, तो उसमें क्या करेगी, ये बैक फ्लो को क्या करेगी, प्रिवेंट करेगी। इस पर कुछ इफेक्ट पड़ेगा तो आगे ब्लड ही नहीं जाएगा, ठीक है। तो आगे ब्लड नहीं जाएगा, कहाँ ब्लड नहीं जाएगा, पल्मोनरी आर्टरी में जाना बंद हो जाएगा ना, बहुत कम जाएगा, ठीक है। तो ये तो बस कॉमन सेंस का क्वेश्चन था एक टाइप से।
सो, आज की इस पार्ट में बस इतना ही गाइज, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट पार्ट के साथ। इसका शायद एक पार्ट और बनेगा, ठीक है। So thanks for watching my video guys, and if you like my video then also subscribe my channel.